दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके फ़ोन में google photos पर ऑटोमेटिक बैकअप लगा हुआ है, मतलब आपकी फ़ोटोज़ ऑटोमेटिकली ही google photos में बैकअप हो जाती हैं, ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाती हैं, आप उसको बंद करना चाहते हैं ताकि ऑटोमेटिकली अपलोड वहाँ पर फ़ोटोज़ ना हो, इसके लिए आपको क्या करना होगा आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन में google photos को ओपन कर लीजिए। google photos को ओपन करेंगे तो इस टाइप का आपको इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर आपकी प्रोफाइल का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पे आपकी आईडी दिखा रहा होगा। ओके, अगर आपको दूसरी आईडी में बैकअप बंद करना है ऑटोमेटिक, तो यहाँ पर आपको जो है क्लिक करके एरो पर और यहाँ पर जो है आपको वाली आईडी सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी आईडी में आप बैकअप बंद करना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम यही आईडी सेलेक्टेड रहने देते हैं। तो बैकअप बंद करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक दिखेगा फ़ोटोज़ सेटिंग्स का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा बैकअप एंड सिंक का, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिखाएगा बैकअप एंड सिंक का। आप देख सकते हैं ये ऑन है, आपको यहाँ पर क्लिक करके ऑफ कर देना है। जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो आपके में ऑटोमेटिक बैकअप जो है वो बंद हो जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।